Friend, I am Ishan, welcome back to 360 Gyan. दोस्तों आज की इस video में मैं आपको जानकारी दूंगा कि आपको cbse board compartment exam 10th और 12th में पास होने के लिए मिनिमम कितने Passing Marks लाने होंगे, क्या आपके प्रैक्टिकल भी मार्क्स add होंगे, उस संबंध में दोस्तों आप सभी को एक छोटी सी जानकारी इस video में देने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए एंड बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे Latest नोटिफिकेशन मिल सके। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको जानकारी दे देता हूं कि आपके फाइनली मिनिमम कितने Passing Marks आपको लाने होंगे कि आप Compartment exam में पास हो जाएं। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए मैं आपको समझा देता हूँ, यहाँ पर 10th और 12th दोनों का आपको बता रहा हूँ। अगर दोस्तों मान लीजिए आपका 10th और 12th में आपका पेपर यहाँ पर 100 नंबर का आता है, तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको उसका 1/3 यानी यहाँ पर दोस्तों आपको फाइनली 33 नंबर लाने होंगे, तभी आपको फाइनली पास माना जाएगा। और आपका मान लीजिए 10वीं और 12वीं क्लास में किसी सब्जेक्ट का पेपर 80 नंबर का आता है, जैसे साइंस का पेपर आपका 80 नंबर का आया था, तो उसको आपका दोस्तों 1/3 यानी यहाँ पर आपको 27 नंबर लाने होंगे, तभी आपको दोस्तों फाइनली पास माना जाएगा। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि आपको 100 में से 33 नंबर लाने होंगे और आपको अगर 80 का पेपर है तो आपको यहाँ पर 27 नंबर लाने होंगे। अगर आपका 70 का पेपर आता है तो दोस्तों आप उस कंडीशन में आपको यहाँ पर 22 नंबर पास होने के लिए लाने होते हैं। तो आपको अब मैंने समझा दिया, अब मैं आपको जानकारी देता हूँ कि आपके प्रैक्टिकल के मार्क्स add होते हैं या नहीं होते। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको 12th class की बात करूँ तो यहाँ पर 12th class में दोस्तों आपको Compartment exam में पास होने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको सेपरेटली जिस भी थ्योरी सब्जेक्ट में आपकी Compartment exam है दोस्तों उसमें आपको यहाँ पर 33% मार्क्स लाने होंगे, तभी आपको दोस्तों फाइनली पास माना जाएगा। मतलब आपके यहाँ पर प्रैक्टिकल के मार्क्स add नहीं होते हैं दोस्तों Compartment exam में 12th class में। वहीं 10th class की बात करता हूँ तो दोस्तों देखिए 10th class में पिछले साल दोस्तों एक स्टूडेंट था जिसका यहाँ पर मतलब मैथ में यहाँ पर 3 नंबर आए थे और उसका यहाँ पर प्रैक्टिकल में 14 नंबर थे, मतलब इसके टोटल दोस्तों यहाँ पर 17 नंबर थे। दोस्तों इस स्टूडेंट को Compartment exam दी गई थी क्योंकि देखिए जो cbse board में दोस्तों जो मेन एग्जाम होते हैं उसमें यहाँ पर क्या होता है कि आपका जो फाइनली रिजल्ट कैलकुलेट होता है दोस्तों थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल के मार्क्स को add करके फाइनली दोस्तों आपको पास माना जाता है। तो दोस्तों उसी तरीके से आपका Compartment exam का भी रिजल्ट बनता है। दोस्तों 2019 में क्या हुआ कि उस स्टूडेंट के यहाँ पर मेन एग्जाम में 3 नंबर थे मैथ, मैथ, मैथ में और उसका जो प्रैक्टिकल थे उसमें 14 नंबर थे। दोस्तों यहाँ पर फाइनली इसके 17 नंबर थे। इसको दोस्तों Compartment आई थी मैथ में और उसके बाद दोस्तों उसने Compartment का एग्जाम दिया तो उसके यहाँ पर जो थ्योरी सब्जेक्ट था मतलब मैथ में उसको 19 नंबर आ गए थे और जो प्रैक्टिकल के नंबर थे दोस्तों वे 14 ही रह गए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फाइनली इसके स्टूडेंट के 33 नंबर हो गए थे और दोस्तों फाइनली इस स्टूडेंट को पास डिक्लेयर कर दिया गया था क्योंकि इसके यहाँ पर टोटल दोस्तों 100 में से यहाँ पर 33 नंबर यहाँ गए थे, प्रैक्टिकल प्लस थ्योरी मिलाकर इसके 100 नंबर हो गए थे। तो दोस्तों उम्मीद की जा सकती है कि फाइनली इस बार भी आपका फाइनली जो 10वीं क्लास का रिजल्ट बनने वाला है 10th class का भी थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल को यहाँ पर टोटल करके ही फाइनली आपको पास माना जाएगा। मतलब दोस्तों मान लीजिए आपके यहाँ पर थ्योरी में यहाँ पर आपके पंद्रह नंबर हैं और आपके प्रैक्टिकल में दोस्तों मेन एग्जाम में यहाँ पर अठारह नंबर आए थे। तो दोस्तों फाइनली आपको यहाँ पर पास डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों सभी के लिए बहुत अच्छी खबर है। दोस्तों देखिए इसका मैं प्रूफ की बात कर रहा था, तो दोस्तों आपको मैंने प्रूफ बता दिया है कि 2019 में आपके थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल को ऐड कर कर फाइनली यहाँ पर दसवीं क्लास में पास कर दिया गया था स्टूडेंट को। तो दोस्तों उम्मीद की जा सकती है कि फाइनली इस बार भी यही सिस्टम रहेगा और आपको फाइनली अगर आपके थ्योरी में आपके पंद्रह या सोलह या सत्रह या जितने भी नंबर आते हैं, अगर आपके मान लीजिए प्रैक्टिकल में ज़्यादा नंबर हैं और आपके थ्योरी में कम नंबर भी आ गए हैं, तो अगर उसका टोटल तैंतीस नंबर होता है तो दोस्तों फाइनली आप सभी को यहाँ पर पास कर दिया जाएगा। तो दोस्तों मैंने आपको सारा कुछ क्लियर कर दिया कि आपके Minimum Passing Marks कितने रहते हैं, आपके Practical Marks add होते हैं नहीं होते। तो दोस्तों फाइनली आप सभी के लिए बहुत बढ़िया खबर है, आपके Compartment Exam चल रहे हैं। तो दोस्तों आप सभी को एडवाइस देना चाहूँगा कि Compartment Exam में दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा अटैम्प्ट करें, जिससे यहाँ पर आपके इतने मार्क्स तो आ जाएँ कि आप फाइनली पास हो जाएँ। अटैम्प्ट ज़्यादा करिए और आपकी जो कॉपियों की चेकिंग है दोस्तों बिल्कुल यहाँ पर आसान तरीके से आना लीनिएंट तरीके से होगी। और आपका जो रिजल्ट रहेगा दोस्तों, रिजल्ट के बारे में छोटी सी जानकारी दे देता हूँ। आपका जो फाइनली रिजल्ट रहेगा दोस्तों पंद्रह अक्टूबर के आसपास दसवीं और बारहवीं दोनों क्लास का डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और दोस्तों जैसे ही मेरे पास कुछ नया Latest update आएगा तो मैं अपने चैनल पर बता दूंगा, तो आप मेरे चैनल पर जुड़ जाइए। आपको जो भी डाउट्स है, जो भी प्रॉब्लम है, आप मेरे को instagram पर पूछ सकते हैं। instagram की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो फिलहाल दोस्तों आज के इस video में इतनी ही कुछ जानकारी थी। I hope दोस्तों आपको मेरी यह जानकारी पसंद आई है। जानकारी पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।